सम्मानित साथियों को मेरा नमस्कार। mk education चैनल में आपका स्वागत है। आइए साथियों, एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा_तीसरी की हम पर्यावरण अध्ययन के महत्वपूर्ण पाठों को हल करते हैं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। मेरा जिला पाठ दिया गया है। पहला प्रश्न है, महाकाल का नगर किस जिले में स्थित है? तो महाकाल की नगरी क्यों कहा जाता है? तो उज्जैन नगरी को ही महाकाल की नगरी कहा जाता है। यह उज्जैन जिले में स्थित है। अगला है, मध्य प्रदेश में कुल कितने जिले हैं? तो वर्तमान में मध्य प्रदेश में पचपन जिले हैं। पाठ को ध्यानपूर्वक उस जिले का नाम बताइए कि जिस एक नगर, तहसील व तीन ही हैं। तो विदिशा जिला ऐसा है जो नगर, तहसील व जिला का तीनों हैं। फिर आइए पता करें, बहुत सारे छोटे छोटे गांवों के मिलने से किसका निर्माण होता है? तो विकास खंड का निर्माण बनता है। उसी प्रकार बहुत सारे विकास खंड से मिलकर क्या बनता है? तो जिला बन जाता है। अगला प्रश्न है, आइए हम नीचे दर्शाए गए पिरामिड की छोटी इकाई निम्न स्तर से बड़ी इकाई उच्च स्तर के अनुसार भरते हैं। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं कि गांव, नगर, फिर गांव से मोहल्ला बना, फिर विकासखंड बना, फिर विकासखंड से जिला, जिला से प्रदेश और प्रदेश से मध्य प्रदेश हमारा बन गया। अगला है, नीचे दिए गए शब्दों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। इनमें से भी आपके परिवार में घर तक पहुंचने में रास्ते में आते समय उनके नामों के आगे ओ गोला दर्शाइए। तो हैंडपंप, फिर पेड़ मिला हमको, अस्पताल मिला और पक्की सड़क। इस तरह हम इनको दर्शा सकते हैं। आप जिस ज़िले में रहते हैं वहाँ कोई प्रसिद्ध पर्यटक स्थल या दर्शनीय स्थल है तो उसका नाम आपको बताना है, तो आप बता सकते हैं आपके क्षेत्र के आधार पे। गांव में कभी गांव में वर्ष में कभी कभी मेला लगता है। हमारे ज़िले में कई मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, ऐतिहासिक पर्यटक स्थल हैं। हम साई मंदिर गए। तो इस तरह आप लिख सकते हैं। फिर है, ऊपर दिए संकेतों चिन्हों से अब हम विद्यालय से घर तक पहुंचने का नक्शा बनाए। तो सर्वप्रथम हम देख रहे हैं कि हम घर से निकले, हमको दुकान मिली, फिर पक्की सड़क, फिर हैंडपम्प मिला, फिर हमको अस्पताल मिला। इस तरह हम यहाँ पे नक्शा बना सकते हैं। फिर पहले के ज़माने में संचार का साधन पोस्ट कार्ड, लिफाफा, लेटर आदि के द्वारा किया जाता था। पोस्ट कार्ड को पोस्ट करने के पहले उसमें कुछ जानकारी भरनी होती थी। तो जैसे हमने भरा है, नाम विनय बिसेन, पिता डीलन सिंह बिसेन, वार्ड नंबर नौ, नगर पंचायत खामी, विकासखंड बरघाट, जिला सिवनी। और इस तरह आप चाहे तो पिन भी भेज सकते हैं। फिर है, चलिए अब हम अपने ज़िले को मानचित्र में ढूंढेंगे और उनमें रंग भरेंगे। तो आपका जो ज़िला है आप उसमें यहाँ पर ढूंढ लीजिए और रंग भर दीजिए। हमारा ज़िले के उत्तर में कौन सा ज़िला स्थित है बताना है। फिर हमारे ज़िले के पश्चिम में कौन सा ज़िला, तो आप ये आपके ज़िले के आधार पर बताइए। आपके ज़िले का क्या नाम है तो आप यहाँ पे बता दीजिए। जैसे हमने छिंदवाड़ा लिखा है, उत्तर दिशा में स्थित जिला होशंगाबाद, पश्चिम दिशा में बैतूल। इस तरह हम यहाँ पे लिख देंगे। आशा है वीडियो को आपने शुरू से अंत तक देखा होगा। चैनल को भी आपने जरूर सब्सक्राइब कर लिया होगा। आपको सहायता, आपको इस वीडियो के माध्यम से अगर सहायता मिली होगी तो आप वीडियो को शेयर एवं लाइक जरूर करें। कमेंट्स बॉक्स में आपके सुझाव अवश्य बताएं। धन्यवाद।